नमस्कार दोस्तों मैं हूँ शेश्मनी पांडे और आप सभी का स्वागय थे मेरे यूटूब चैनल पैरामेट टॉपिक पे जहां पर आपको मिलती है मैडिसें चैनल से लिलेटेंफ। इस वीडिए में आज हम बात करेंगे नर्व पैने तरूपिक नामसे जलाते हैं यह अगर आप पहली बार पर पॉस्या मेरे हैंगे अधीु सुष्ट करमेंगा किधिक चैनल को सब्सक्राइब अगुरो क्यों जROU दबा तो सबसे पहले हम यह जानते हैं कि यह नर्व क्या होती है नर्व एक तरह से नर्व फाइवर्स की एक तरह की सेल्स होती हूं का एक बंडल होता है तो जो यह सेल्स होती हूंने हम नियूरॉन्स के नाम से जानते हैं यह नियूरॉन्स का जो काम होता है वो हमारे बॉड़ी और ब्रेन के बीच में कम्यूनिकेशन करना होता है यानि कि इलेक्रिकल सिगनल्स यह लाने और ले जाने का काम करते हैं और इसी के माध्यम से हमें मह नियूरॉन्स होते हैं और इंटर नियूरॉन्स होते हैं तो सबसे पहले हम देख लेते हैं कि मोटर नियूरॉन्स क्या होते हैं तो मोटर नियूरॉन्स जो होते हैं वो ब्रेन और स्पाइनल कार्ड से सिगनल को मसल तक ले जाते हैं जो हमें चलने में मदद करते हैं सांस ले होते हैं यृध्टर निःरॉंस के बीच अमिमुनिकेट करते हैं जैसे कि कुई भी गरम चीज य wash मैसिस हमा यृधिन तक कि रोल प्ले करते हैं यह हमने देख लिए निउरॉंस के बारे में तो यही निउरॉंस मिलकर एक सिस्टम बनाते हैं जिसे हम नर्वस सिस्टम कहते हैं और हमारी बॉड़ी में दो तरह के नर्वस सिस्टम होते हैं एक होता है cns एक होता है pns cns यानि कि central nervous system pns मतलब peripheral nervous system तो cns में brain और spinal cord होता है इस सिस्टम का काम होता है कि हम क्या सोचते हैं क्या महसूस करते हैं किस तरह से चलते हैं इन सब activity को control करना pns यानि कि peripheral nervous system यह प्रकार के neurons का एक network होता है जो कि हमारी spinal cord से बाहर की और निकलते हैं और यह system हमारे brain और spinal cord से signal को हमारे अंगों जैसे हाथ पैर उंगलियों तक पहुंचाने का काम करती है यह PNS यानि कि peripheral nervous system को दो अलग भागों में बाटा गया है जिसे हम somatic nervous system और automatic nervous system कहते हैं somatic nervous system यह हमारी स्वेक्षिक गत्विदियों को regulate करता है यानि कि हमारी voluntary actions होती है उनको control करता है और automatic जो होता है यह हमारी unvoluntary actions को control करता है हमने देखा nerves के बारे में और nerves से मिलकर जो हमारा nervous system बना यह basic idea हम लोगों ने इसके बारे में जान लिया ताकि हम समझ सके कि nerves क्या होती है अब हम जानते हैं कि nerves में यह pain क्यों होता है तो nerves pain जिसे हम आम बोल चाल की भासा में नसों का दर्द कहते हैं और scientific language में इसे neuropathic pain या neurology के नाम से भी जाना जाता है जब किसी कारण से यह nerve में damage हो जाता है injury हो जाती है या कई बार कुछ बिमारियों के चलते हैं इसमें कोई disorder आते हैं उस condition में यह हमारे signals देते हैं brain तक यह interfere करते हैं wrong signals देते हैं और हमें pain create करने जैसे feelings लाते हैं जिसे हम neuropathic pain कहते हैं यानि की neuropathic pain के लगभग 30% से ज्यादा जो case होते हैं वो diabetes से related होते हैं इसके अलावा अन्य कई बिमारियों जैसे की HIV AIDS है इसके अलावा alcohol consumption है या fungal infection है या viral infection जैसे की हर्पीस जोस्टर की बाद होता है एक जिसे बोलते हैं तो यह nerve pain कई कारणों से भी देखे जाते हैं ले यह कितने टाइप का pain होता है तो यह जो pain होता है वो कई प्रकार के होते हैं जिन्हें हम spontaneous pain यानि कि बिना किसी कारण के यह होने वाला दर्द होता है इसमें जलन चुभन या बिजली के जटके जैसा दर्द होता है कई बार जुन जुनी या सुन पन जिसे हम numbness कहते हैं टिं फेस करती है या इसकिन से touch होती है तो उस condition में क्या होता है कि जब यह बहुत ज्यादा प्रशर में आती है तो यह जरूरत से ज्यादा pain का अनुभव कराती है जैसे कि कि किसी भी चीज की ठंडी चीज का जो spurs होता है वह बहुत ज्यादा महसूस कराना या जलन करने वाली है अगर तो बहुत ज्यादा जलन महसूस होती है कोई चीज चुभने वाली है तो बहुत ज्यादा जरूरत से ज्यादा चुभती है वह तो इस तरह के जो अनुभव होता है उस condition को एलोडीनिया में यह extreme sensitivity to touch यानि कि इस पर किप्रती समवेदन सीलता ज्यादा दिखाते है कई बार यह painful condition painful जो कोई भी stimulation है अगर वो हमें हमें जरूरत से ज्यादा महसूस होता है तब उस condition में इसे हाइपर-LGCA कहते हैं सेम इसी तरह से अगर हमें बहुत कम महसूस होता है तो उसे हाइपो-LGCA भी कहते हैं condition होते हैं डिसेस्थीसिया जब हमें किसी प्रकार की अजीव अपरी समवेदना महसूस होने लगती है उस condition को डिसेस्थीसिया कहते हैं और कई बार यह निरोपैथिक पेन के कारण इन्सोमिया यानि की डिप्रेशन और नीद ना आने जैसी समस्यां भी इसमें शामिल होती ह के now करते हैं कि नीरोपैथिक पेन को ट्रिगर करने वाले कारण किया है इसके कौज़ेश क्या है कौन चीजों के कारण यह निरोपैथिक पेन बनता है या बढ़ता है तो इसमें मुख रूप से है alcohol uses disorder, diabetes है, facial nerve condition है, HIV, AIDS है, CNS disorders like stroke, Parkinson's disease या multiple sclerosis जिसे MS कहते हैं, complex regional pain syndrome या syngels जिसे post-herpetic pain भी कहते हैं. इसके लबा other कारण भी होते हैं, other reason भी हैं, जो जैसे कुछ medicines related होते हैं, जैसे कि कुछ anti-cancer drug होती हैं, chemotherapy drug जैसे कि cisplatin, या paclitaxel, vincristine, या फिर radiation therapy, amputation मतलब है, जो एक प्रकार से काल्पनिक अंग जब लगाया जाता है, काट के तब वो दर्द के कारण बनता है, spinal nerve compression या फिर inflammation, या trauma हो या surgery हो जिसके कारण nerve damage हो जाए, या tumor हो जो नर्व को प्रेस करता है, तो ये सारे कारण, दूसरे कारण भी होते हैं, जो nerve damage या nerve pinch करने के बनते हैं, हम बढ़ते हैं इसके treatment पार्ट की तरफ, तो neuropathic pain का जो treatment होता है, वो underlying cause और specific symptoms पर depend करता है, और नहीं की अधार पर जो आपके doctor होते हैं, वो treatment को प्लान करते हैं, तो treatment का goal क्या होता है, objective क्या होता है, वो किसी साफ से इसका treatment start किया जाता है, तो उसमें जो पहला step होता है, कि treat any underlying disease, यानि कि अगर जिस कारण से कोई बीमारी की चलते हैं, अगर कोई ये nerve pain हो रहा है, तो उसको ठीक किया जाया, जैसे कि कई बार tumors की चलते होता है, या अन्य कोई कारण है, जिसके अंदर वो bulging हो रही है, तो उसे shrink करने, सिकोडने या उसे remove करने के लिए radiation therapy या फिर surgery की आवश्यक्ता पड़ती है, treatment का ultimate जो objective होता है, वो pain relief होता है कि patient को कम से कम दर्द हो, और वो work capacity या नि कि वो अपने कारच हमता को improve कर सके, अपना जो routine work है, उसमें उसको problem न हो, इसके कारण उसकी quality of life भी improve हो सके, उसके treatment में कई तरह की चीज़ें शामिल होती हैं, जैसे कि over the counter medicines हैं, जैसे कि कई तरह की painkillers होती हैं, जैसे कि ibuprofen, acetaminophen, aciclophenic paracetamol combination, या कई तरह का अन्य NSAIDs category की drug हैं, जो pain से relief देती हैं, उसरा है anti-seizures medicines, anti-seizures medicines जब दी जाती हैं, जब यह normal painkillers satisfactory result नहीं देती हैं तो यह anti-seizures जो drugs होती हैं, यह brain में काम करती हैं, और brain से जो signal को interfere करती हैं, इसके करण हमें जो pain की feeling है, वो कम हो जाती है, यह basically temporary result देते हैं, निरोपेथिक pain को कम करने के लिए anti-depressant medicine कभी सहारा लिया जाता है, क्योंकि कई बार यह neuropathic pain काफी irritate करता है, आपको depression ला सकता है, तो इस condition को control करने के लिए anti-depressant medicine का भी उप्योग किया जाता है, और यह overall pain को कम करने भी मदद करती है, यह भी pain के signals को कम करते हैं, जैसे कि लिडोकेन है या capsicin है, तो इनका एक cream को affected area में लगाया जाता है, यह कई बार patches को भी directly affected area में उप्योग किया जाता है, यह भी pain क signals को कम करते हैं, नर्व ब्लॉक के यह approach भी होती है, यह particular affected area में की injection को किया जाता है, जो temporary pain relief देते हैं, physical therapy भी इसमें included होती है, physical therapy में basically यह sourness, stiffness और इनके जो symptomatic जो relief होता है, इन से काफी जल्दी मिलता है, physical therapy में कही तरह की exercises recommend की जाती हैं और कुछ massage होते हैं, और यह regular करने पर यह जो body में pain relieving जो chemicals हमारी body बनाती है, यह उनको produce करने में help करती है, जिसके करण काफी हद तक आपकी quality of life भी improve होती है, pain से रहत मिलती है, सरजरी फिर एक option होता है, जब यह normal दवाईयां काम नहीं कर पाती हैं, तब सरजरी option होता है, जिसमें की affected area के पास की जो नर्व होती ह जाए, तो उस condition में सरजरी recommend की जाती है, psychological counseling यह कई बार treatment के साथ यह जरूरी होता है, क्योंकि patient को emotional stress से कम करने के लिए यह जरूरी होता है, तक कि patient को recovery जल्दी हो, patient को relief मिले, क्योंकि यह neuropathic pain के साथ में emotional stress भी जुड़ा होता है, कई बार patient को depression तक आ जाता है, नीन आने में समस्या होती है, तो इन चीजों को कम करने के लिए यह psychological counseling भी आवर्शक होती है, जब इन approaches से relief नहीं मिलता है, तो कुछ other techniques को उपयोग किया जाता है, जिसमें की spinal cord stimulation, peripheral nerve stimulation और brain stimulation भी शामिल होते हैं, यहां तक हमने देख लिया कि यह nerve pain क्या होता है, कितने type का होता है, और इनक treatment की जो steps होती है, यह नि कि approaches क्या होती है, इसके बारे में हमने जान लिया, अब यह nerve pain को कम करने के लिए हमें क्या क्या करना चाहिए, क्या क्या साथ धानिया रखनी चाहिए, तो उसमें कुछी चीजे included है, जैसे कि stop smoking, regular exercises जो recommended हो, lot of fresh fruit, vegetables, whole grains, and lean protein intake बढ़ाना चाहिए, limit intake, आप beverages that contain alcohol, जिनमें alcohol हो, ऐसे drinks यूज नहीं करना चाहिए, दूसरा अगर आपको diabetes है, तो regular sugar monitoring करनी चाहिए, क्योंकि diabetes के कारण भी यह neuropathic pain बढ़ता है, तो इस वीडियो में हमने जाना, nerves के बारे में, nerves pain के बारे में, और उनके treatment के बारे में, अगले part में हम बात कर रहे है इसके treatment से related एक brand के बारे में, जिसे हम neurokind G के नाम से जानते हैं, तो next video में हम neurokind G के बारे में बात कर रहे हैं, thank you so much for watching this video.